Hello SPS astrology lovers, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS astrology. दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं आठ मुखी रुद्राक्ष के बारे में कि आठ मुखी रुद्राक्ष क्यों पहना जाता है और इसके पीछे का लॉजिक क्या है और इसको कब पहनना चाहिए। देखिए, rahu की प्लेसमेंट जब आपके बर्थ chart के फर्स्ट हाउस में होती है तब आपको आठ मुखी रुद्राक्ष पहनना चाहिए। वैसे आप आठ मुखी रुद्राक्ष को भी पहन सकते हैं, कभी भी पहन सकते हैं, लेकिन फर्स्ट हाउस के rahu में ही आठ मुखी रुद्राक्ष क्यों पहना जाता है, इसके पीछे का बड़ा लॉजिक आज समझने की कोशिश करते हैं। rahu को जैसे हम जानते हैं कि rahu क्या है, rahu हमारी डिजायर है, हमारा ऑब्सेशन है। rahu जिस हाउस में बैठता है उस हाउस से संबंधित चीजों को लेके हम बहुत ज्यादा ऑब्सेस्ड हो जाते हैं, यानी अधीर हो जाते हैं। जैसे फर्स्ट हाउस का संबंध आपके नाम से है, आपके सेल्फ से है, आपकी आइडेंटिटी से है, आपकी पहचान से है, और जो भी आपकी ओवरऑल पर्सनालिटी है उसका संबंध kundali के फर्स्ट हाउस से होता है। अब rahu अगर kundali के फर्स्ट हाउस में होगा तो आप चाहेंगे कि आपका बहुत नाम हो, आपकी एक पहचान हो, लोगों के बीच में आपकी तारीफ हो, लोग आपकी इज्जत करें, आपकी वैल्यू करें, ये सारी डिजायर आपके अंदर रहेगी और आप चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी आपका नाम हो जाए और इसके लिए कई बार आप कुछ ना कुछ शॉर्टकट भी अपना लेते हैं, क्योंकि 42 की एज से पहले rahu इमेच्योर होता है। rahu जो भी काम करता है उसमें बहुत ज़्यादा जल्दबाजी दिखाता है, rahu बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट होता है और उसके चक्कर में कई बार इंसान बहुत ज़्यादा बदनाम भी हो जाता है और कई बार पैसों के चक्कर में भी फंस जाता है, क्योंकि rahu इनिशियल लाइफ में शनि की तरह काम करता है। जैसे शनि चीज़ों को डिले कर देता है, वैसे rahu की प्लेसमेंट से हमें ये पता चलता है कि किस पर्टिकुलर हाउस के लिए इंसान बहुत ज़्यादा परेशान है, यानी किस पर्टिकुलर चीज़ के लिए इसके अंदर इतना ज़्यादा ऑब्सेशन है। तो rahu अगर फर्स्ट हाउस में होगा तो फर्स्ट हाउस से संबंधित चीज़ों को पाने के लिए आपको जीवन में स्ट्रगल करना पड़ सकता है, यानी अपने आप को स्टैंड करने के लिए आपको स्ट्रगल करना पड़ सकता है। और इसमें कई बार ऐसा भी होता है कि इंसान कुछ तिगड़मबाजी जोड़ जाड़ के इधर उधर से कर कुरा के अपने आप को स्टैंड करने की कोशिश करता है। लेकिन 42 की एज के बाद अगर rahu अपने ऑन साइन में है या अपने फ्रेंडली साइन में है या अच्छी जगह प्लेस्ड है आपके फर्स्ट हाउस में, यानी फ्रेंडली साइन में हो या अपने ऑन साइन में हो, तो यहाँ पर rahu का जो रिजल्ट होता है वो कई बार बहुत अच्छा होता है।
तो फर्स्ट हाउस में जब rahu की प्लेसमेंट होती है तो इंसान बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो जाता है, बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और बहुत अस्थिर भी हो जाता है। तो इसको ठीक करने के लिए, इसको मैनेज करने के लिए, अपने माइंड को ठीक करने के लिए, ताकि हम प्रॉपर तरीके से काम कर पाएँ, प्रॉपर तरीके से सोच पाएँ, क्योंकि rahu हमारे माइंड की थॉट को बहुत ज़्यादा ब्लर कर देता है, हेजी कर देता है। और कई बार हम बहुत ज़्यादा चीज़ों को सोचते हैं, उसके चक्कर में हम डिप्रेशन में भी आ जाते हैं। तो माइंड की क्लैरिटी के लिए हमारा माइंड शार्प रहे, तेज रहे, हम अच्छे से सोच पाएँ, चीज़ों को अच्छे से कर पाएँ, समझदारी से कर पाएँ, बुद्धि से कर पाएँ और अच्छे लॉजिक को यूज़ करके चीज़ों में बेनिफिट उठा पाएँ, उसके लिए आपको आठ मुखी रुद्राक्ष पहनना चाहिए। अब आठ मुखी रुद्राक्ष को ही क्यों पहनना चाहिए, इसके पीछे क्या लॉजिक है? देखिए, रुद्राक्ष में जितने भी मुख होते हैं उनको किसी ना किसी पर्टिकुलर डेटी से जोड़ा जाता है, ऐसी मान्यता है। इसके पीछे कोई साइंस और कोई ऐसा लॉजिक नहीं है कि किसी भी तरीके से आपको साइंटिफिक तरीके से प्रूफ करके बता दिया जाए कि भाई एक मुखी है तो ये होगा, दो मुखी है तो ये होगा। साइंटिफिक कोई भी लॉजिक नहीं है, लेकिन इसके पीछे कई सालों से, हजारों लाखों सालों से ऐसा विश्वास है, ऐसा लोगों का अपना मत है कि अगर आप ऐसी चीज़ों को पहनते हैं कि एक मुखी रुद्राक्ष को, दो मुखी रुद्राक्ष को, पंचमुखी को, तो अलग-अलग रुद्राक्ष के हिसाब से अलग-अलग आपको बेनिफिट मिलता है। तो जो आठ मुखी रुद्राक्ष जो है उसको लॉर्ड गणेशा से जोड़ा जाता है। और लॉर्ड गणेश कौन है? लॉर्ड गणेशा रिद्धि और सिद्धि के देवता माने जाते हैं, यानी बुद्धि के देवता माने जाते हैं। तो जब आप लॉर्ड गणेशा का लॉकेट पहनते हैं या आठ मुखी रुद्राक्ष पहनते हैं तो आपकी जो बुद्धि है वो बहुत शार्प हो जाती है और अच्छे काम में आपकी बुद्धि लगती है और जो भी आपके अंदर की दुविधा होती है वो आठ मुखी रुद्राक्ष को पहनने के बाद खत्म हो जाती है। सो गाइस, आज मैंने आपको बताया आठ मुखी रुद्राक्ष के बारे में कि आठ मुखी रुद्राक्ष कब और क्यों पहनना चाहिए। अगर आप भी जानना चाहते हैं आठ मुखी रुद्राक्ष के बारे में या अपने rahu के बारे में, तो उसके लिए आप हमारे channel को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनल हमसे मिलना चाहें, तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू हमसे मिल भी सकते हैं, बात भी कर सकते हैं और गाइज आप हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.